अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम स्टडी करने जा रहे हैं Phylum Echinodermata की class Crinoidea को, जिसमें हम स्टडी करेंगे class Crinoidea का introduction, general characteristics, maintenance functions और रिप्रोडक्शन को। तो सबसे पहले इसका इंट्रोडक्शन और जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स को स्टडी करते हैं। अब ये सबसे ज़्यादा प्रिमिटिव फॉर्म्स हैं लिविंग इकाइनोडर्म्स के, यानी सबसे ज़्यादा ओल्डर फॉर्म है। और इसके अंदर आती है हमारे पास सी लिलीज और feather stars, और इसके अंदर इंक्लूडेड है तकरीबन सिक्स थर्टी स्पीशीज़। लेकिन अगर पैलियोजोइक एरा में देखें तो पैलियोजोइक एरा में इनकी काफ़ी ज़्यादा वैरायटी प्रेजेंट थी। अब ये जो पैलियोजोइक एरा है ये two hundred to six hundred million years पहले जो था वो प्रेजेंट था। अब सी लिलीज जो है ये सबस्ट्रेट के साथ अटैच होती है एक stalk के थ्रू, जैसे हम डायग्राम के अंदर देख सकते हैं ये sea Lily की डायग्राम है जिसमें ये stalk है इसका जो कि सबस्ट्रेट के साथ जो अटैच होगा, और सबस्ट्रेट के साथ अटैच होने के लिए इसके पास जो है वो रूट लाइक एक्सटेंशंस भी हो सकती हैं ताकि सबस्ट्रेट को अच्छे तरीके से ये एंकर्स कर सके। इसके अलावा डिस्क लाइक प्रोजेक्शंस भी हो सकती हैं stalk के एंड पे। अब ये हो गया हमारे पास stalk का स्ट्रक्चर। अब ये जो stalk का स्ट्रक्चर, अब stalk के ऊपर जो है वो ओजिकल जो है वो प्रेजेंट होते हैं जो कि एक दूसरे के ऊपर जो है वो इस तरह जो है वो stalk होते हैं ताकि इसको एक जॉइंटेड अपीयरेंस देख सकें। इसके अलावा जो इसके पास सीरी भी प्रेजेंट हो सकते हैं जो कि वल्स की फॉर्म में अरेंज होते हैं, यानी इसके ऊपर जो है वो स्मॉलर सीलिया लाइक स्ट्रक्चर्स भी प्रेजेंट हो सकते हैं। अब जो अनअटैच्ड एंड है इसको हम बोलते हैं crown, यानी crown ऐसा एंड जो कि सबस्ट्रेट के साथ अटैच नहीं है, और crown वही का अबोरल एंड है उसको हम बोलते हैं calyx, जो कि यहाँ पे ओजिकल्स की ही एग्रीगेशन से जो है वो मिलके बना हुआ है। अब calyx का स्ट्रक्चर है, अभी calyx के ऊपर जो है वो फाइव आर्म जो है वो प्रेजेंट है और इन्हीं फाइव आर्म्स की जो है वो फर्दर ब्रांचिंग भी हो रही है। तो इन्हीं फर्दर ब्रांचिंग को हम बोलते हैं pinnules, जो स्मॉलर ब्रांचेज हो, और इसी यही वाली जो ब्रांचेज है ये इसको फीदर लाइक अपीयरेंस देती हैं। ओके, तो अब जो ट्यूब फीट है वो हर आर्म में डबल रोज, यानी फॉर एग्जाम्पल ये एक आर्म है, आर्म का स्ट्रक्चर है, तो इस आर्म के अंदर जो है वो two rows of tube feet जो है वो प्रेजेंट है, और एम्बुलैक्रल ग्रूव जो है वो हर आर्म के अंदर वो माउथ की तरफ जो है वो लीड करेगी। इसके बाद हम देखते हैं यहाँ पे feather स्टार का स्ट्रक्चर। तो feather स्टार जो है ये बिल्कुल sea Lily से यहाँ से ही सिमिलर है। यहाँ पे डिफरेंस क्या है कि इसका जो है वो stalk इसके पास नहीं होता, तो stalk ना होने की वजह ये स्विमिंग और क्रॉलिंग ऑर्गेनिज्म है। अब इसका जो अबोरल एंड है crown का, यानी ये हमारे पास है crown, तो crown का जो अबोरल एंड मतलब कि calyx है वो बियर करेगा काफ़ी ज़्यादा रूट लाइक सीरी को, जो कि अगर ऑर्गेनिज्म ने सबस्ट्रेट के ऊपर रेस्ट करना है तो ये सबस्ट्रेट को जो है वो क्लिंग करके यानी अटैच करके रखेंगी। अब ये जो है ये स्विम करेगा अपनी आर्म्स को लोअर करके और रेज करके, यानी आर्म्स की मोशन की वजह से ही ये स्विम करेगा और सबस्ट्रेट के ऊपर जो है वो क्रॉल कर सकता है अपनी आर्म्स को पुलिंग एक्शन की मदद से।
अब मेंटेनेंस फंक्शन को देखें तो मेंटेनेंस फंक्शन में जो फीडिंग है इसमें किस तरह से होगी, फीडिंग में ये यूज़ करेंगे अपनी आउटस्ट्रेच आर्म, मतलब आर्म के जो है वो काफ़ी ज़्यादा उसको स्ट्रेच करेंगे और स्ट्रेच करने के बाद सस्पेंशन फीडिंग करेंगे। अब फीडिंग का जो प्रोसेस है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे इंटरेस्टिंग है। कोई भी प्लांकटोनिक ऑर्गेनिज्म है जो कि ट्यूब फीड के साथ कॉन्टैक्ट में आएगा वो फ़ौरन से ट्रैप हो जाएगा और एम्बुलैक्रल ग्रूव के अंदर जो सीलिया हैं वो इसको माउथ तक कैरी कर देंगे। यानी ये हमारे पास था आर्म का स्ट्रक्चर, कोई भी छोटा सा प्लांकटोनिक ऑर्गेनिज्म जो है वो यहाँ पे आया है, वो किसी भी ट्यूब फीड के साथ उसका कॉन्ट्रैक्ट हुआ है तो ट्यूब फीड ने उसको जो है वो पकड़ लिया और जो एम्बुलैक्रल ग्रूव के अंदर जो सीलिया प्रेजेंट थे उन्हीं ने ही इसको फूड को यानी प्लांकटन को जो है वो आगे माउथ तक ट्रांसफ़र कर दिया है। तो इस तरह जो है वो नेक्स्ट आगे फर्दर डाइजेशन हो जाएगी। अब इनके पास जो है वो नर्व रिंग प्रेजेंट नहीं होती, लेकिन फिर भी एक कप शेप नर्व मैस जो है वो calyx के बिलो जो है वो प्रेजेंट होता है। यानी जैसे हमने देखा कि ये stalk था, stalk के ऊपर यहाँ पे calyx था और जहाँ से जो है वो आर्म्स निकल रही थी, तो calyx पे या calyx से नीचे जो है वो कप शेप्ड जो है वो एक नर्व मैस जो है वो प्रेजेंट होता है, जो आके ऑफकोर्स हर ब्रांच के अंदर रेडियल नर्व्स को राइज करेगा। रिप्रोडक्शन एंड डेवलपमेंट के अंदर देखें तो ये, ये हमारे पास है डाइओशियस और जो गैमीट्स हैं वो जर्मिनल एपिथेलियम से बनेंगे सिलोम की, और जो गैमीट्स हैं ऑफकोर्स अब क्योंकि ये सिलोम के अंदर बन रहे हैं तो इन्होंने रिलीज़ होना है। Ruptures in the walls of the arms, यानी आर्म्स की जो वाल है उनमें रप्चर होंगे और वहाँ से जो है वो गैमीट्स आउटसाइड इन्वायरमेंट में रिलीज़ हो जाएंगे। अब फर्टिलाइजेशन और डेवलपमेंट जो है ये एक्सटर्नल इन्वायरमेंट में भी हो सकती है और एम्ब्रियो जो है वो उसको ब्रूड भी किया जा सकता है outer surface of the arm पे। अब जो मेटामॉर्फोसिस ऑफ कोर्स वो होगी जब लार्वा जो है वो सेटल कर जाएगा सबस्ट्रेट के ऊपर, और क्रिनॉइड जो है ये अपने लॉस्ट पार्ट्स को भी रीजनरेट कर सकते हैं बिल्कुल बाकी क्लासेस की तरह। तो स्टूडेंट ये थी आज की वीडियो। अगर आपका इसमें से कोई क्वेश्चन है, कन्फ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट के अंदर पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।